नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है पेटीएम। तो पेटीएम के ऊपर चर्चा करना आ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हो चुका है क्योंकि लगातार पेटीएम लगातार गिरते चले जा रहे हैं और पेटीएम जो हज़ार के ऊपर चल रहा था वो पेटीएम आज 300 के आसपास आ चुके हैं, मतलब तीन गुना कंपनी क्रैश हो चुके हैं। तो इसके पीछे एक बड़ा रीज़न है क्योंकि आरबीआई ने इस कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा एक आरोप लगाया और एक बहुत बड़ा रिस्ट्रिक्शन कर दिया और ये भी बता दिया कि twenty ninth of December sorry twenty ninth of February, तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी में इस कंपनी के जो पेटीएम बैंक है, जो पेटीएम बैंक है उसको बंद करने के लिए वो यहाँ पे रिपोर्ट भेज चुके हैं पेटीएम को। तो पेटीएम इसके ऊपर बातचीत भी किया था, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जब पेटीएम ने यहाँ पे रीबैक किया था दो दिन में, देखिए ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को, मैं आपको बार बार बोल रहा था इस सारे चीज़ों को समझिए। मुझे बहुत सारे कमेंट्स आया था कि सर पेटीएम ने रीबैक किया और इतना बड़ा क्रैश होने के बाद फिर से देखिए पॉजिटिव कैंडल होना स्टार्ट हो चुके हैं और प्रीवियस जो इसका लाइफ टाइम लो है, इसका जो लाइफ टाइम जो इसका लो है उसी लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया है। क्या यहाँ से कंपनी रीबैक कर सकते हैं? मैं तब भी मैंने आपको बताया था कि जो कैंडल बना है, ध्यान दीजिएगा, जब भी कैंडल कुछ इस तरीके से बने, मतलब प्रीवियस कैंडल, यहाँ पे देखिएगा प्रीवियस कैंडल अगर छोटा हो, उसके बाद नेक्स्ट कैंडल अगर बड़ा हो और उसको प्रीवियस कैंडल को पूरा का पूरा कवर करे, तो जिस साइड में ब्रेकडाउन करेगा, अगर ब्रेकडाउन करेगा तो नीचे फॉल देखने को मिलेगा, अगर ब्रेकअप करेगा तो ऊपर साइड में जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो एक बेस्ट पॉजिटिव और नेगेटिव सेंटीमेंट्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं कहने का मतलब ये है कि पहली बात पेटीएम के ऊपर एक नेगेटिव पॉइंट है, एक सिर्फ नेगेटिव नहीं बिग नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि जिस सेक्टर से जिस सेक्टर से कंपनी को प्रॉफिट हो रहा था उसी सेक्टर में कंपनी का, तो पेटीएम के जो पेमेंट बैंक था वो उस बैंक को बंद किया गया है, मतलब आर आरबीआई ने उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दिया कि पेटीएम बैंक का सिस्टम बंद करना पड़ेगा। अगर पेटीएम बैंक बंद हो जाए तो जितने सारे आ, कम मतलब व्यक्ति ने पेटीएम बैंक ओपनिंग करके रखे थे उसका जो फंड था वो फंड बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि वो फंड में क्या होगा। मान के चलिए मेरे पेटीएम बैंक अकाउंट में करीबन एक लाख रुपया है, तो अगर ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर के बाद आ, बैंक बंद होने वाले हैं पेटीएम बैंक, तो क्या इस एक लाख रुपया मेरा आ, मुझे नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। आप आप ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर के बाद पेटीएम बैंक के ऊपर कोई भी पैसा नहीं ऐड कर सकते हैं।
कोई भी नया डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं। जो पहले पैसा है वो पैसे को वो आप विड्रॉ कर सकते हैं। हाँ, इसके लिए टाइम मिलेगा, आपको उस टाइम के अंदर विड्रॉ करना पड़ेगा। तो एक इतना बड़ा नेगेटिव पॉइंट्स है जिसके चलते लगातार वो लॉस सर्किट लगाते चले जा रहे हैं। तो मैं अ, आपको कोई डरा नहीं रहा हूँ, आप सारे चीज़ों को जाकर न्यूज़ में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो लोग एक्चुअली मेरे हिसाब से जब से पेटीएम मार्केट में लिस्टिंग हुआ तब से लेकर मैं जितनी वीडियो आपके साथ शेयर किया हूँ, हमेशा मेरे मुंह से एक ही बात निकल के आया है कि पेटीएम आपको बहुत बुरी तरीके से फंसाएंगे। क्योंकि पेटीएम का जो बिजनेस है फर्स्ट टाइम से ही आप देखेंगे तो लॉस मेकिंग कंपनी है। ऐसे नहीं कि कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है। कंपनी में सेल्स आपको देखने को मिलेगा पॉजिटिव, मगर कंपनी के एक्सपेंस इतना ज़्यादा है जो आज तक कंपनी हमेशा लॉस की है। और, और जब वॉरेन बफेट जी इस कंपनी से निकल चुके थे, जब अलीबाबा जो चाइना का सबसे बड़ा कंपनी है वो भी इस कंपनी से एग्जिट हो चुके थे, तब भी मैंने आपको शेयर किया था कि पेटीएम से अभी भी मौका है कुछ डिसीजन लेने का। देखिए बाई सेल करने का रिकमेंडेशन तो मेरे पास नहीं है, मैं सारी चीज़ों को आपको समझा सकता हूँ, डिसीजन तो आपको ही लेना पड़ेगा क्योंकि पैसा आपका है, आपका पैसा फंसे हुए हैं तो आपको ही डिसीजन लेना होगा। अगर आप फ्रेश बाई करना चाहते हैं तो आपको सारी चीज़ों को समझ कर काम करना पड़ेगा। एक बात मैं आपको बोल सकता हूँ कि कोई भी लॉस मेकिंग कंपनी के ऊपर क्या निवेश करना सही है, इस बात को मुझे कमेंट्स करके लिखिएगा। तो मैं इस कंपनी के ऊपर ऑब्वियसली नेगेटिव हूँ और मेरा कोई भी इन्वेस्टमेंट भी नहीं है और मेरा कोई ट्रेडिंग भी नहीं है इस कंपनी के ऊपर। मैं हमेशा इस डेली आपके साथ इसीलिए अपडेट शेयर कर रहा हूँ क्योंकि जो लोग फंसे हुए हैं हायर लेवल में उसको आ, मतलब मैं एक ही बात कहूँगा कि कोई चमत्कार हो जाए पेटीएम के ऊपर तभी कंपनी रीबैक कर पाएंगे। अगर चमत्कार नहीं हुआ तो पेटीएम का सिचुएशन बहुत बिगड़ता हुआ देखने को मिलेगा। और आप खुद ही देख सकते हैं जो कंपनी हज़ार के ऊपर चल रहा था, एक टाइम कंपनी हज़ार नहीं दो हज़ार के आसपास चल रहा था और आज कंपनी सिर्फ सिर्फ कितने प्राइस में चल रहा है, सिर्फ के सिर्फ तीन सौ रुपीज़ के, तीन सौ पच्चीस रुपीज़ के आसपास चल रहा है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है एमटार टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। इसके ऊपर भी देखिए एक बिग क्रैश देखने को मिला था। इसके ऊपर एक पैटर्न क्रिएट हुआ था, एक शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना था, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हुआ और जब रिटेस्ट किया तब इस जगह पे मैं खुद एंट्री लिया था और उसके बाद देखिए धीरे धीरे करके वो रिकवरी भी हुआ, एक बड़ा फॉल देखने को मिला। अभी देखिए मैं पिछले दिनों में एक वीडियो बना के आपको शेयर किया था कि ये जो लेवल है इस लेवल को टच करने के बाद फिर से वो रीबैक कर सकते हैं। तो ये लेवल कौन सा है, इस लेवल को अगर मैं थोड़ा सा जूम छोटा करके दिखा दूँ, आप देखेंगे कि प्रीवियस जो डेटा है, प्रीवियस जो डेटा है, ये जो प्रीवियस जो लेवल है, इसी लेवल को स्ट्रांगली एक सपोर्ट की तरह काम किया, मतलब ऊपर गया फिर से यहाँ पे आकर सपोर्ट लिया, ऊपर गया फिर से सपोर्ट लिया, फिर से देखिए यहाँ पे बिग जर्नी दिखा, फिर से सपोर्ट लिया और यहाँ से फिर से ऊपर जाने का वो कोशिश करेंगे। अभी ये देखना है कि वो कितना ऊपर जा सकते हैं, क्योंकि दो तरीके से सिचुएशन बनेगा कंपनी के ऊपर। पहली सिचुएशन क्या है, पहली सिचुएशन है कंपनी का इस जगह पे एक स्ट्रांगली रेजिस्टेंस है और 200 डेज ईएमए भी है, मतलब दो तरीके से इसका रेजिस्टेंस मिलेगा। अगर इसको ब्रेक करके ऊपर गए तो ही अच्छा खासा जर्नी हो सकते हैं।
तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि कंपनी के ऊपर इतना बड़ा फॉल देखने को क्यों मिला है। देखिए, अगर एम MTAR TECH के बारे में बात करूँ तो MTAR TECH आप सभी जानते हैं एक डि-, आ, देखा जाए तो एक गवर्नमेंट कंपनी है और डिफेंस सेक्टर, एरोस्पेस, आ, इस तरीके से न्यूक्लियर, साथ ही साथ, आ, जो एनर्जी सेगमेंट है उस सेक्टर के ऊपर काम कर रहा है। तो गवर्नमेंट ये जो बजट था, इस बजट में डिफेंस के ऊपर तो ज़्यादा से ज़्यादा बजट अनाउंसमेंट किया गया है, तो फ्रेश कोई डिफेंस सेक्टर के ऊपर कोई नया बजट नहीं इशू किया गया है, तो जिसके चलते है MTAR TECH के ऊपर थोड़ा सा प्रेशराइज बनता हुआ देखने को मिले। और बाकी इस कंपनी के ऊपर जो क्वार्टर रिजल्ट है वो देखेंगे तो कंपनी का सेल्स में कमियां देखने को मिला, 160 करोड़ से 118 करोड़ के आसपास सेल्स हुआ। एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल करने के बाद नेट प्रॉफिट 30 करोड़ से 11 करोड़ बन चुके हैं, मतलब 3 गुना कंपनी का प्रॉफिट कम हुआ और क्वार्टर क्वार्टर बेसिस में भी दुगना कंपनी का प्रॉफिट कम हुआ। और यही एक कारण है जिस कारण के वजह से कंपनी के ऊपर एक बिग सेल ऑफ सिचुएशन देखने को मिला। तो मैं बार-बार बोलता हूँ कि जब हम लोग काम करते हैं ना किसी कंपनी के ऊपर, आपको सारी चीज़ों को फॉलोअप करके, सारी चीज़ों को वॉच करके काम करना पड़ेगा, क्योंकि अ, हम लोग यही सोचते हैं कि कंपनी बढ़िया है चलो बाई कर लेते हैं, ऐसे बिल्कुल नहीं। कंपनी का हर टाइम ट्रैक करना पड़ेगा। अगर आप ट्रेडर्स हैं, अगर आप इन्वेस्टर हैं तो, तो भी आपको कंपनी के ऊपर कंटिन्यूसली वॉच करना पड़ेगा, क्योंकि वही कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न देने का कैपेबिलिटी रख पाएंगे। बाकी एज ए इन्वेस्टर इस कंपनी के ऊपर एक धमाका इन्वेस्टमेंट भी करके रखे हैं, ऐसे नहीं कि माल बेचकर भाग गया, आप खुद ही देख सकते हैं। चलो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए एफ एस ने क्या किया, जिसके पास से 2% होल्डिंग था, आज एफ एस ने 11% तक कंटिन्यू कर रहा है। और डी एस के पास कितना था, 25% होल्डिंग था, आज 18% के आसपास है। और प्रमोटर के पास पहले कितना होल्डिंग था, करीबन 40-50% के आसपास, वो होल्डिंग को कुछ बेचा गया, अभी 37% के आसपास होल्डिंग है। हाँ, मुझे ये भी कमेंट्स किया गया सर कंपनी के ऊपर 9% के आसपास प्लेजिंग है, तो क्या इस कंपनी नेगेटिविटी में है? बिल्कुल नहीं, 9% का प्लेजिंग है, मतलब कंपनी ठीक ठाक ही काम कर रहा है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके एक ओपिनियन है, जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है Tata consultancy services. Finally TCS के ऊपर मुझे टारगेट मिल चुके हैं। वो टारगेट कुछ इस तरीके से मिला, पहले क्या बना, एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ, फाइनली ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद वो नीचे आए और इस नीचे लेवल को टच करने के बाद वो धीरे धीरे करके क्या कर रहा है, ऊपर जा रहा है और इसी लेवल को, हायर लेवल को वो टच करने के लिए जा रहा है। मतलब जब भी इस लेवल को, इस रेंज को वो रिटेस्ट करेगा, उसके बाद वो ऊपर जाने की कोशिश करेंगे। तो फाइनली कितना, 13% के आसपास वो टारगेट को अचीव करने का कोशिश करेंगे। तो देखिए आपको एक चीज़ को ध्यान रखना होगा कि बड़ी कंपनी के ऊपर जब भी कोई मौका मिले तो उस मौके को हमेशा आप फायदा के हिसाब से उठा सकते हैं। अभी वो मौका क्या है, मौका यही है कि अगर टॉप लेवल से अगर 20% के आसपास करेक्शन हो तो वहाँ पे हमेशा मैं एज ए इन्वेस्टमेंट के हिसाब से सोचता हूँ। और जब कोई टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बने, जब कोई पैटर्न्स क्रिएट हो, तब मैं उसके ऊपर ट्रेड भी ले लेता हूँ एज ए शॉर्ट टर्म और स्विंग ट्रेडिंग्स के बेसिस में। तो अच्छा खासा एक ट्रेड मुझे मिला और ये टार-, टारगेट जो मिला है वो कितने दिनों में मिला, अगर एंटी लेवल से टारगेट तक देखूँ तो एक सौ।
45 दिनों के अंदर अंदर ऑलमोस्ट आप बोल सकते हैं फाइव मंथ्स के अंदर अंदर फाइव मंथ्स में कंपनी थर्टीन परसेंट का रिटर्न दिया। तो इतने बड़े कंपनी के ऊपर थर्टीन परसेंट वो भी फाइव मंथ्स में रिटर्न मिलना आ, मेरे हिसाब से ठीक ठाक ही है, एक बेस्ट है। बाकी आप किस तरीके से सोचते हैं इस कंपनी के ऊपर जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है एस जी मार्ट लिमिटेड। तो एस जी मार्ट लिमिटेड एक छः हज़ार करोड़, छः हज़ार करोड़ का कंपनी है और कंपनी जब लोअर रेंज में था तीन हज़ार छः सौ और आज कितना रेंज में है दस हज़ार के ऊपर, ग्यारह हज़ार के आसपास, मतलब तीन गुना कंपनी आपको रिटर्न दे चुके हैं। जिसके बेसिस में कंपनी एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट भी कर दिया BONUS का, बाईस तारीख को हर एक के बदले आपको एक शेयर देने वाला है। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। और हाँ, ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में है, मेरा खुद का ट्रेड है, मेरा खुद का ओपिनियन है। अगर आपको काम करना है तो आपको जो एडवाइज़र है उसके साथ बातचीत करके जरूर काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।